नमस्कार मैं डॉक्टर विपिन मंसल वास्तु कुंसलिटेंट आज फिर मैं आपके साथ अपने यूटूब के कमेंट वाक्स में आई वे मैसिज का जबब देना चाहूंगा मेरे पास मेसिज है कारगिल फीड नालवी इन्होंने लिखा है सर जी नौर्थ में पानी की टैंकी लगाई हुई है और पानी का मोटर भी है बट कोई रिजल्ट नहीं मिल रहे है अगर उसके अंदर वाइब्रेशन जादा है तो आप उस मोटर की वाइब्रेशन कम करें आवाज जादा करती है तो उसके आवाज कम कराएं कम कैसे होगी उसको प्रॉपर तरीके से रिपेर कराएं ऐसा करने से आपके अंधानाने के सदन बनेंगे इसी के साथ आपने नौर्थ में पानी कांजल काउंट टेंक बनाये हुए है और आप उसका रेगुलर इस्तमाल करते हैं तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप पानी के टेंक की एक बार सफाई अच्छे तरीके से जरूर र करनाया अच्छे तरीके से सफाई करके उसके अदर ताजा पानी भरनाया आप उहां पर बाल्टी पानी की भर्षक दे रखते हैं यदि तो मेरा आपना यह मानना है कि आपके नहीं के और आप ने करूआ यह छोटे से उपाई आप अपने यहां पर जरू कर लिजिए इसी के साथ में आपको एक बात और बताना चाहूँगा आप में पानी के टेंक नौरजोन में बनाया हुआ है और वहां पर पानी के टेंक का जो ढखन बनाया हुआ है यदि वह ढखन आपका फर्श के लेवल से है तो भी आपको रिजल्ट अच्छे नहीं मिलेंगे आप उस डखन को फर्श के लेवल के बराबर कराएं आपके मन में कोई भी कोश्चन है तो आप मेरे यूटूब के कमेंट बोक्स में मैसेज लिख सकते हैं मैं कोशिश करूँगा कि आपके मैसेज का जवाब वीडियो नए उनवा सकते हैं और आप साइट विजट के लिए इनवाइट करना चाहते हां साइट विजट के लिए भी कर सकते हैं है मेरे द्वारा इस वीडियो में देगी जानकारी आपको सही लगी तो आप मेरी इस वीडियो को लाइक भी कर रहें और मेरी इस वीडियो को अपने फैमली और फ्रेंग्स के फेस्बुक गूरूप और वाटसप गूरूप पर शेयर करें मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजीएगा ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नहीं वीडियो है उनकी नुटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे इसी तरह अगले प्रोडम में फिर एक नवी शेफर चर्चा करेंगे तब तक के लिए नमस्कार